हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to hacking with Ken. तो बेसिकली आज हम इंफॉर्मेशन गैदरिंग का Part 4 करने वाले हैं, मेरे ख्याल से ये Part 3। तो हम यानी कि इसमें आप आगे मूव ऑन करते हैं, ठीक है। तो आज हम बेसिकली इसकी थोड़ी सी चीज़ें करेंगे जिसको आप कहते हो डायरेक्टरी एनुमरेशन। तो एनुमरेशन बेसिकली इंफॉर्मेशन गैदरिंग की ही टेक्निक है कि जिसमें आप क्या करते हो कि वेबसाइट पे कौन-कौन सी डायरेक्टरीज अवेलेबल हैं। तो डायरेक्टरी एनुमरेशन होती क्या है, या फाइल हो एनुमरेशन या directory file enumeration, directory hunting, इसकी बहुत सारी टर्मिनोलॉजीज़ हैं। ये होती क्या है? लेट्स से एक मिनट, मैं मेरे पास अपनी ही वेबसाइट है तो मैं इसी पे स्कैनिंग करूँगा। uh, बाकी असल में मैं पब्लिक वेबसाइट इसलिए यूज़ करता हूँ क्योंकि वो ये वाली जो मेरी वेबसाइट है ये uh, उस पर चलती है। सॉरी, अपाचे टू स्टार्ट और लेट्स से ओके। तो ये basically shoot the sun CTF का पार्ट भी थी, तो मैं इसको रन करता हूँ dot zero dot zero dot one, ठीक है। तो इसको रन करते हैं। आउटर स्पेस की ये वेबसाइट थी, वेबसाइट थी, ठीक है। तो अब बेसिकली इसकी डायरेक्टरी एनुमरेशन क्या होती है? फॉर एग्जांपल सी पैनल बड़ी अच्छी प्लेस है, इसमें सी पैनल है कि नहीं? सी पैनल की डायरेक्टरी, ओके, सी पैनल नहीं है। ओके, मैं स्पेस ट्राई करता हूँ क्योंकि स्पेस की तो है पड़ी। अब ऐसी ही डायरेक्टरीज आपको मिलती हैं। आप ये थोड़ा सा ना रियल लाइफ में देखते हैं। मैं इस वेबसाइट पे जाता हूँ, सॉरी मैं M N S U A M ये यहाँ पे जाना था। ओके, मैं इस वेबसाइट पे जाता हूँ और फ़र्ज़ कर दिया मैं लिखता हूँ slash robots dot T X robots dot T X T जिनको नहीं पता उसमें सारे यूज़र एजेंट की कॉन्फ़िगरेशन सेव होती है। देखें कि एडमिनिस्ट्रेटर में डिसअलाउ करना है और वो करना है, ठीक है। तो ये कॉन्फ़िगरेशन robots dot T X T. अब ये फाइल यहाँ पे है कि नहीं, फ़र्ज़ कर दिया मैं सर्च कर लेता हूँ admissions dot J P G. Admissions की कोई फाइल तो नहीं पड़ी? ओके, नहीं है, 404। अगर मैं इनका देखूँ तो इनका सी पैनल मुझे साफ नज़र आ रहा है और मैं एक्सेस कर सकता हूँ। मैं ज़रा एक्सेस करने की कोशिश करता हूँ। C panel, okay, C panel यहाँ पे आ रहा है। मुझे इसके लिए क्रेडेंशियल चाहिए होंगे लेकिन मैं नहीं जा रहा, ठीक है। अब लेकिन ये काम थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है अगर इसको मैं ख़ुद करता हूँ, क्योंकि पहले तो डायरेक्टरीज बहुत सारी होती हैं, एडमिशन्स हो गई, इमेजेस हो गई और बहुत सारी फाइल्स होती हैं जिनका हमें नेम नहीं पता। तो हम इस टास्क को फास्ट कैसे करते हैं? ऑफ कोर्स हम टूल्स की मदद लेते हैं, लेकिन उससे पहले हम हमें कुछ चीज़ें समझने की ज़रूरत है।
जो मैं अभी आप लोगों के सामने खोलूँगा। H T T P I guess यही वेबसाइट थी, हाँ, डेवलपर। अब ये स्टेटस कोड्स क्या होते हैं? सबसे पहले तो हम ये चीज़ समझते हैं कि स्टेटस कोड्स क्या होते हैं। अब वो कह रहा है कि 100 से 199 तक इंफॉर्मेशनल रिस्पॉन्सेज होते हैं, सक्सेसफुल रिस्पॉन्सेज 200 से 299, रीडायरेक्शन मैसेज 300 से 399, क्लाइंट एरर मैसेज 400 से 499, सर्वर एरर मैसेज 500 टू 599। अगर हम 100 को देखें तो क्या है, कंटिन्यू, यानी कि आप उसमें क्लाइंट हंड्रेड बेसिकली होता क्या है कि आपके यानी कि नेटवर्क में चेकिंग होती है और आपके नेटवर्क से सर्वर तक बेसिकली पैकेट पहुंचता है, यानी कि कम्युनिकेशन की स्टार्टिंग होती है। आपको आपने कम्युनिकेशन वगैरह कर ली, अब उसके बाद आता है 200। 200 होता है ओके, मतलब अब मैं वेबसाइट पे गया, इस वेबसाइट पे लेट से आ, इस वेबसाइट पे गया, इस वेबसाइट पे स्टेटस कोड्स क्या आएगा 200। रुको मैं आप लोगों को ना दिखा देता हूँ। इंस्पेक्ट में जाओ और यहाँ पे जाओ नेटवर्क में, मेरे ख्याल से I guess, हाँ यहाँ पे हम जाएंगे तो यहाँ पे क्या आ रहा है, गेट। अब गेट हुआ, ठीक है, 200। और फेवरेट आइकन ये एक मैंने इंक्लूड किया था लेकिन ये इंक्लूड नहीं हुआ, तो वो क्या 404, वो गेट नहीं कर रहा। और एक आ रहा है 304, हम यहाँ पे 304 का भी देख लेते हैं कि 304 क्या है। 304 जो है वो है this is for caching process, tell the client the response has not been modified so client can continue to use the same cached version of the response. Okay, not modified है। तो ये स्टेटस कोड समझना ज़रूरी है। अब अगर मैं यहाँ पे एक यही चीज़ करूँ, फ़र्ज़ कर दिया dot H T access, I guess यही है। ओके, तो यहाँ पे फॉरबिडन आ गया। H T access basically website होती है कि वेबसाइट नहीं सॉरी फाइल है, और यहाँ पे क्या है, आप फॉरबिडन हो, आप नहीं जा सकते, यहाँ पे नॉर्मल यूज़र की एंट्री नहीं है, ठीक है। तो 403 हमें फॉरबिडन के तौर पर मिलता है। अभी मैं क्यों बता रहा हूँ, और 301 हमें क्या मिलता है रीडायरेक्शन के तौर पर। मैं 301 दिखा देता हूँ, ये बड़ी अच्छी चीज़ है। स्पेस, स्पेस में मैं गया, स्पेस में क्या था, आ, यहाँ पे आ जाना चाहिए तो वैसे इसका स्टेटस कोड के 301, ओके यहाँ पे आया नहीं। ओके मैं राइट में जाता हूँ, इसके अंदर की जो वेबसाइट्स हैं, ओके 200 और 301 वैसे आ जाना चाहिए था, पॉकेट, और ये पूरा CTF हो गया। तो वैसे 301 होता है कि रीडायरेक्शन, मतलब एक फोल्डर के अंदर से आप रीडायरेक्ट होके उसकी इंडेक्स डॉट पी एच पी पे जा रहे हो या कहीं और जा रहे हो। तो बेसिकली इससे हम टेस्टिंग करते हैं। अब मेन काम आता है, हमने ये तो समझ लिया। मैं इस, इसका लिंक नीचे डाल दूंगा या आप लोगों ने लास्ट में पढ़ने हैं H T T P status code responses. अब मैं यही डोमेन लेता हूँ, इसे ही पकड़ता हूँ और इसी पे सबसे पहला टूल जो हम यूज़ करने वाले हैं वो आप लोगों के लिए, मेरे ख्याल से मैंने पहले भी ये चीज़ की है डायरेक्टरी एनुमरेशन, और मैंने गो बस्टर यूज़ किया था, डर सर्च यूज़ किया था, डर बस्टर यूज़ किया था, आ, मुझे जहाँ तक याद है। तो आज सोच रहा हूँ नया टूल यूज़ कर लूँ, डब्ल्यू फज़, और ये वाला टूल यूज़ करके देखते हैं। आ, वैसे मैंने ये टूल कभी यूज़ नहीं किया, बल्कि काम करते हैं, गो बस्टर ही यूज़ करके देखते हैं क्योंकि इजी है हमारे लिए। और हाइफन यू मेरे ख्याल से यू आर एल आएगा, और hyphen W slash U S R slash share slash word list और स्लैश डर बस्टर और स्लैश हम ये वाली लगा देते हैं मीडियम। ओके, ये वाली लगा दी मैंने। ओके, अब वर्ड लिस्ट काम करिए तो पहले हमें पहले ही मिल चुका है कि इमेजेस हैं, सपोर्ट है। अब यहाँ पे हम जो मेन चीज़ पे फोकस करते हैं वो हम क्या देखते हैं, इनका स्टेटस कोड, कि स्टेटस कोड क्या है। अब स्टेटस कोड 301 है, यानी कि कहीं ना कहीं रीडायरेक्शन हो रही है, ठीक है। अब रीडायरेक्शन कहाँ हो रही है वो हमें नहीं पता, कोई इंडेक्स डॉट पी एच पी के पेज पे जा रहा है, कोई कहाँ लेके जा रहा है, लेकिन वो हमें नहीं पता। अच्छा, लाइब्रेरीज़ हैं, कैशेज़ हैं, कंपोनेंट्स हैं, बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं। अब मैं क्या करता हूँ, मैं इसमें स्लैश क्लाइंट सर्च करके देखता हूँ जो मुझे कुछ इंटरेस्टिंग लग रही है। स्लैश क्लाइंट, क्लाइंट्स था मेरे ख्याल से, या क्लाइंट, ओके क्लाइंट्स था। अब ये देखें क्लाइंट्स में इमेजेस आ गई हैं कुछ ना कुछ, लेकिन कुछ ना कुछ डाटा आया है, ठीक है। तो कुछ ना कुछ ना आने से कुछ ना कुछ बहुत बेहतर होता है। तो अगर मैं इसके बिन में जाके देखूं या मॉड्यूल्स में जाके देखूं, बिन में जाते हैं बल्कि, ओके, आ, अब स्लैश बिन, ओके स्लैश बिन में कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। डेव में जाते हैं, ओके डेव कोई ना कोई काम की चीज़ मिली है। वाओ, आई मीन वाओ, ये डेव में क्या है, डेव को एक्सप्लोर करना पड़ेगा। ओके, अब यहाँ तक मुझे काफ़ी अच्छी चीज़ें मिल रही हैं और स्टेटस कोड 301 है तो बहुत अच्छी चीज़ है। अब मैं चाहता हूँ कि मुझे फाइल्स भी मिलें, तो मैं hyphen X J P G image की file, C S S, H T M L, हो सकता है कोई टी एक्स टी की पड़ी हो, robots dot T X T की हो सकती है। पी एन जी बहुत कॉमन एक्सटेंशन है, J P G, okay, M P three, M P four, M K V, I guess <laughs> मैंने बहुत सारी चीज़ें डाल दी हैं। तो अब देखते हैं कि इससे कोई ना कोई इनमें से कोई चीज़ मिलती है कि नहीं। अब गो बस्टर की स्कैनिंग मैंने स्टार्ट कर दी है, तो देखते हैं क्या बनता है। तो स्लैश इमेजेस वही पहले वाली चीज़ आ रही है, हो सकता है शायद इसे कोई फ़ाइल भी मिले, तो एक ही वर्ड लिस्ट यूज़ होगी इनमें से, ठीक है। तो आप ये भी कर सकते हो सिर्फ एक्सटेंशंस निकालने के लिए और वो चीज़ें कर सकते हो, लेकिन मैं दोनों चीज़ें एक साथ कर रहा हूँ। स्लैश सपोर्ट वही तकरीबन सारी चीज़ें आ रही हैं, ठीक है। एक्सटेंशंस भी शायद ये निकाल दे कोई ना कोई, ठीक है, देखते हैं। अच्छा, हम स्लैश मीडिया में जाके देखते हैं, स्लैश मीडिया में क्या है, हो सकता है कोई काम की इंफॉर्मेशन हो, वैल्यूबल इंफॉर्मेशन हो। ओके, स्लैश मीडिया में कुछ भी नहीं है। ओके, टेम्पलेट्स एक हमें मिली थी, टेम्पलेट्स में जाके देखते हैं। ओके, टेम्पलेट्स भी एम्प्टी नज़र आ रही है, आ, कुछ नहीं किया। फीचर्स में जाके देखते हैं, फीचर्स में क्या, शायद हम गए हैं। Okay okay features, okay features में class one, okay gym red, okay wait, okay okay okay, तो यहाँ पे थोड़ा सा और एक्सप्लोर करते हैं इसे। अब लेकिन हम एक काम कर सकते हैं, हम इस डायरेक्टरी के अंदर फर्दर स्कैनिंग कर सकते हैं। अब जैसे इनकी एक डायरेक्टरी है स्लैश एडमिशन्स की, तो मैं इसके अंदर जा, ओहो एडमिशन था या एडमिशन्स की थी, मुझे याद नहीं है सही। एडमिशन थी तो सही यार एक, आ, पता नहीं कौन सी डायरेक्टरी का नेम था वो। ओके, डेव में फ़र्ज़ कर दिया, हम चले गए। अब डेव की ही मैं ज़्यादा स्कैनिंग लगा देता हूँ, फ़र्ज़ कर दिया। आ, इनका एक और मिली है मेल मैन सूडो, और यहाँ पे छोटी वर्ड लिस्ट यूज़ करेंगे हम, go buster D I R hyphen U. मुझे पता, अब ये मैं क्या कर रहा हूँ, सब डायरेक्टरी की स्कैनिंग कर रहा हूँ। ये बहुत अच्छी चीज़ है, ये आप लोगों को करनी चाहिए कि एक डायरेक्टरी में अगर आप गए तो उसकी सब डायरेक्टरी स्कैनिंग भी लाजमी करनी चाहिए। तो slash U S R slash share slash word list, और डर्बी में एक पड़ी है common dot T X T जो मैं बहुत यूज़ करता हूँ टू बी ऑनेस्ट, और इसको मैं एक मिनट स्टॉप कर दूँ, मैंने एक्सटेंशन नहीं दी तो मैं एक्सटेंशन दे देता हूँ। J P G, T X T, P H P, C S S, sorry H T M L. Okay let's go.
ये देखें, अब यहाँ पे स्टेटस कोड मिला है 403, ये फाइल है तो सही, लेकिन स्टेटस कोड आप व्यू नहीं कर सकते, तो भाई जाने की कोशिश भी ना करना क्योंकि ये आपके लिए फॉरबिडन है। तो डेफ के अंदर मैं देख रहा हूँ कोई अगर डायरेक्टरी हमें मिलती है तो ठीक है, वरना वर्ड लिस्ट चेंज करके देखेंगे। ओके, स्लैश प्लगइन्स, और काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस हमारी जारी है, लेकिन ये वर्ड लिस्ट भी बहुत ज़्यादा बड़ी है। तो ये होती है डायरेक्टरी एनुमरेशन। ये बेसिकली होता है कि वेबसाइट का स्ट्रक्चर देखना कि वेबसाइट का स्ट्रक्चर है क्या, मतलब कौन सी डायरेक्टरीज़ हैं, कौन सी फाइल्स हैं, कौन से फोल्डर्स हैं, कहाँ पे रीडायरेक्शन होती है, क्या क्या स्टेटस कोड्स हैं। अब देखें ये बहुत सारी चीज़ें मिल रही हैं, ठीक है। तो ये बहुत सारी आप डायरेक्टरीज में जा सकते हैं, कुछ एम्प्टी होंगी, कुछ में डाटा होगा, तो कोई ना कोई ऐसा की पॉइंट मिल जाता है कि जहाँ से हमें कोई वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, कोई ना कोई लूप होल छूट जाता है अक्सर, तो हम वहाँ से क्या करते हैं, इन्फॉर्मेशन निकालते हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। गो बस्टर यूज़ कर लो, डर सर्च यूज़ कर लो, डर बस्टर यूज़ कर लो, जैप यूज़ कर लो, जो मर्ज़ी यूज़ कर लो, मुझे कोई मसला नहीं है, बर्प सूट यूज़ कर लो। लेकिन मेन टारगेट क्या होता है इस वीडियो का, डायरेक्टरी एनुमरेशन। और हमने एक ये भी चीज़ देखनी होती है, और दूसरा हम इस चीज़ को भी देखते हैं कि स्टेटस कोड्स, स्टेटस कोड्स पे हमारा मेन फोकस होना लाजमी है। अच्छा, एक डेव क्या आई है, एक डेवलपर क्या आई है, डेवलपर की ज़रा चेक करते हैं क्या है। ओके, वह डेवलपर की डायरेक्टरी वो है, एम्प्टी है। Okay, anyway that was good. Okay, तो <laughs> स्लैश एडमिनिस्ट्रेटर स्लैश बिन, तो ये भी काफ़ी अच्छी निकाल रहा है, और कॉमन और टी एक्स और एक्सटेंशंस के साथ, लेकिन अभी तक हमें कोई एक्सटेंशन नहीं मिली, तो वेट करना पड़ेगा थोड़ा सा। एक्सटेंशन के लिए तो भाई बहुत वेट करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारी एक्सटेंशंस मैंने लगाई हुई हैं एक तो। Okay, context header slash language slash stuff. So so basically यहाँ पे मैं इसे कैंसिल कर रहा हूँ, तो बेसिकली बाकी की टेस्टिंग मैं आप लोगों के लिए छोड़ता हूँ, तो बाकी की इस पर टेस्टिंग वगैरह करें, जो सी मर्ज़ी वेबसाइट पे टेस्टिंग करें, ठीक है। और ये कि उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस पढ़ सकते हैं, अगर उन्होंने मना किया हुआ या आपकी कंट्री में अगर ये चीज़ फॉरबिडन है तो आप नहीं कर सकते। वैसे तो ये चीज़ ओपन सोर्स अवेलेबल हैं, क्यों क्योंकि देखो आप के दिमाग में अगर आप एक वेबसाइट डेवलपर हो तो आप वैसे ही वेबसाइट में जाके चेक कर सकते हो। तो ये आ, ये नहीं कि आप लोग कोई इलीगल hacking कर रहे हो, नहीं, ये ऑनलाइन अवेलेबल है भाई। उन या तो स्टेटस कोड से छुपाएं, ठीक है, तो अगर वो होता है तो वो उनकी गलती होती है। आप अगर देखते हो, देख रहे हो कोई मसला नहीं, लेकिन अगर आप एक्सप्लॉइट करते हो फिर मसला है, ठीक है। तो ये यानी कि बहुत डायरेक्टरी एनुमरेशन बहुत अच्छा पार्ट है इन इंफॉर्मेशन गैदरिंग का। और एक बोनस चीज़ कि आप निक्टो यूज़ कर सकते हो अपने वर्क के लिए। निक्टो बहुत अच्छा टूल है और ये वेबसाइट की बेसिकली वल्नरेबिलिटीज़ वगैरह निकालने के लिए भी अच्छा है और कभी-कभी ऐसी डायरेक्टरीज भी निकाल देता है जो यानी कि वो हों कोई वल्नरेबल हों। अब जैसे ये बता रहे कि anti click hijacking X-frame option header is not present, X X cross scripting protection header is not defined. तो सर्वर क्या है, अपाचे है, तो पटार की टाइप ही उसने दे दी, उसने मुझे पोर्ट दे दी और उसने मुझे पूरा होस्ट नेम दे दिया। तो ये यानी कि निक्टो काफ़ी अच्छा टूल है इन चीज़ों को डिटरमिन करने के लिए। तो आई पर्सनली रिकमेंड निक्टो और आप लोग काइंडली जाके इसको ट्राई वगैरह करें। तो उसके बाद यानी कि इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो को Linux वगैरह पे बनाएंगे, Linux के चीज़ों पे। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और अ, अगला जो CTF कोई मैं खेलूँगा तो वो शायद ट्राई हैक मी का एजेंट टी हो शायद, ठीक है। तो अल्लाह हाफिज़।